अलोवेरा के हरवल और मेडिसिनल वैलु बहुत ज़ादा होती है इसकी बहुत सारी दवाईयों में अलोवेरा की जो जल होती है उनका प्रियोक किया जाता है साथ में इसकी जो मेडिसिनल वैलु जिसको हम घर पर यूज कर सकते हैं तो अगर आपका कहीं कट जाता है या जल जाते हैं तो इसकी पत्ती तोड़के आप उसका जल जो है उस प्लेस पे लगाते हैं जहां कटे या जले हैं तो उसमें अगर जल गया है तो छाले नहीं पड़ते हैं और बहुत ही आराम मिलता है साथ में aloe vera की पती है उसको आप निकालके उसका जो जल होता है उसको अपने फेस पे लगाते हैं तो फेस पे काफी glow आता है और आपका जो skin होता है वो healthy रहता है aloe vera कम से कम care में काफी अच्छी growth करता है तो aloe vera एक ऐसा पौधा है जिसकी आप जितनी कम care करेंगे उतनी अच्छे से ये पौधा growth करता है पर कुछ conditions में इसमें कुछ बिमारी आती है दोस्तों जिसमें आपको इसकी थोड़ी बहुत care करनी पड़ती है तो क्या बिमारी आत बिमारी को रोकना कैसे है और किस तरह के गंबले में लगाना है जो इसकी care है उसे कैसे करनी है वीडियो में लाश तक बने रहेगा कोई पार्ट मिस्स मत कीजेगा तो दोस्तों वीडियो सुरू करते है वैसे तो aloe vera दोस्तों एक perennial plant होता है जो 6 महीने या साल भर में खरा मरता नहीं है खतम नहीं होता है यह चलता रहता है अब दोस्तों बात करते हैं aloe vera एक succulent plant है जिसमें जो इसकी leaves होती है इसमें gel store होता है जिसकी वज़े से इसमें watering कम से कम की आवस्चता होती है जितने भी succulent plant होते हैं उनकी leaves में पानी वो store करके रखते है तो उन्हें पान पानी का जो नेचर होना चाहिए उसमें पानी होल्ड नहीं होना चाहिए रुकना नहीं चाहिए अगर पानी रुकेगा तो एलोवेरा का पौधा जैसा कि मैंने आपको बताए इसको पानी बहुत ज्यादा नहीं होता है तो पौधे में फंगस आने लगे और पौधा जाड़ से ग्रो बैंग में जिसकी चोड़ाई ज्यादा हो उसमें लगाते हैं तो इसमें जो नएने पापस आते रचते हैं उनके लिए इस पेस होता है तो इनको घहराई नहीं चोड़ाई की आवश्यक्ता होती तो ऐसे पाड़ का सेलेक्शन करें जो इसके बाद हम बात कर लेते हैं, इसकी जो प्लेसिंग हैं, क्योंकि कई लोग कहते हैं, एलोवेरा को, जो है सनलाइट जीज़ादा नहीं चीज़ाइं या फिर इसको दोल रख सकते हैं या इंडोर रखने की जो बेनेफिट्स हैं, ये पौदा रात में भी अच्छे से ग्रोध करता है लेकिन अगर आपको बहुत अच्छी ग्रोध चीए एक गंबला पूरा एलोवेरा से भर जाए इतना ग्रोध चीए तो आपको इसको रखना है फुल डे सनलाइट में सनलाइट से पौधे को कोई नुकसान नहीं है आप इसे चार से छे घंटे आठ घंटे दस घंटे की धूप में भी रख सकते हैं बस उसमें आपको एक चीज जो केर करनी है एलोवेरा की जो ग्रोइंग आप एटमोस्फेर के लिए टेंपरेचर के होगा 35 से जब उपर आपके यहां टेंपरेचर जाता है तो आप इसको किसी सेड़ेट प्लेस पे रखिए जाया कि डारेक्ट सनलाइट इस पे ना पड़े अगर डारेक्ट सनलाइट उसके उपर पड़ता है तो इसकी पत्या देखिए इस प्रिकार से ब्राइट होने लग जाती है और इसका जो जल होता है वो ना के खतम होने लग जाता है तो ऐसी कंडिशन में आपको धूप से इस पौदे को बचाना है जब टेंपरेचर 35 से उपर हो जाए 35 से नीचे है तो आप फुल्डे सनलाइट में इस पौदे को रखिए यह पौदा काफी अच्छे से ग राउन हो रही है और उसके बाद दो से तीन हफ़ते लगातार काफी हैवी सनलाइट रहा है काफी तीज धूप रही है और मैं इस पौदे को जो यह मेरा में मदर प्लांट है इसको मैं सेड में रखना भूल गया था मैंने ध्यान नहीं दिया तो इसमें यह बिमारी होने ल इसमें हमें जो कंपोस्टिंग करनी होती है वो मैं आपको दिखा दूँ मैं जो करता हूँ और बहुत ही अच्छे से इसमें हमारा पौदा ग्रोध करता है तीन महीने में एक बार आप एक गंबले की गुडाई करके इसमें आप एक से दो मुठ्थी बस नार्मल भर्मी और एपसім साल्ट का इस्प्रे कर सकते हैं इस पौधे पे एपसम साल्ट का इस्प्रे करने से जो इसकी पतियां हैं वो लस्, ग्रीन और चमखदार बनी होती हैं साथ महें इसमें जेल भी काफी अच्छी मआतरा में आपको मिलता है तो एक लीटर पानी में एक चमच एपस पॉप्स को आपको निकालते रहना है और निकालके आप नए प्लांट से रेडी कर सकते हैं तो जितने आप ये पॉप्स निकालते रहेंगे तो जो मदर प्लांट है वो आपका काफी घना होगा और मजबूत होगा जिससे कि उसकी पतियां होगी वो ये देखे इस प्रकार से जल से भरी होई होगे देखे बिल्कुल दब नहीं रही है इतना जल इसमें पत्तियों में है तो मजो पप्स हैं उन्हें आप निकालते रही है और सेपरेट करते रही है तो आपके पास पौधे भी हो जाएंगे देखे एक पौधे से हमने इतने सारे पौधे तयार किये होता है और साथ में एक विमारी में आपको और दिखाता हूँ कि यह अइंकी जो ट्रीट मैं यह यह जो तो आते हैं तो इनकि पीछह 171 तो आक यह बहुठे मिल्कूल भी नहीं दिया और ये जो leaves brown हो रही हैं अगर एंगे जर खतम हो रहा है तो इसके भी दो reason है यह तो पधा temperature जाद हो गया है जिसमें यह wear नहीं कर पाया और इनकी जर जर है वो ड्लाइ हो गयी जर ड्लाइ होने के वज़े से यह brown हो जाते हैं और जो ये black spot है, ये पानी या तो बहुत अधिक मात्रा में हो गया है, जिससे पौधे में root rot हो गया है, तो ये दो कारण होते हैं, इन में ये दो बिमारिया होती है, इसके अलाओ कोई pest attack, मैंने अभी तक अपने पौधे में नहीं देखा है, जब मैं करीब ये मेरे पास 3-4 स से पौधे हैं, कोई pest attack, aloe vera में नहीं आता है, तो इन से जो बिमारी उत्पन होती है, इसके लिए आप गंबले की मिट्टी की गुड़ाई कर दें अच्छे से, और गुड़ाई करने के बाद आप हल्दी पावडर का इसमें स्प्रिंकल कर सकते हैं, इस प्रकार से गंबल इसको damage कर रहे हैं, तो उनको यह समाप्त करता है, तो इस प्रकार से हमने हल्दी डालके मिट्टी में इस हल्दी को मिला देना है, अच्छे से, इससे क्या होगा, कि जो root rot हो रही होगी, वो कुछ हद तक control हो जाएगी, इसके अलावा अगर आप चाहें, तो इसमें fungicide powder और brown leaves हो रही है, यह खतम हो जाएंगी, तो दूस्तो अब बारी आती है, जो इनके pups हैं, इन्हें निकालके हम separate कर लेते हैं, तो जितने भी pups हैं, नए पौधे में बदल जाएंगे, और इनसे हमारे पास, पौधे जो है, काफी धेर सारे हो जाएंगे, तो देखे हमारे पास यह दो गंबलों में काफी जादा मातरा में pups निकल के आए हुए हैं, तो इन्हें हम separate कर लेंगे, और यह जो season है, मानसुन season, इसमें आप किसी भी पौधे को लगाते हैं, तो काफी अच्छे से, वो पौधा settle होता है, ग्रोथ उनकी काफी अच्छी होती है, तो अगर आप चाहें, तो यह मौसम को चूज कर सकते हैं, इस time को अपने किसी भी पौधे को separate करने के लिए, तो इस प्रकार से हमने कुछ pups निकाल लिये हैं, और इन्हें हम, जो हमारे गंबले में, हमने grow bag में मिट्टी भर के तयार की हुई है, उसमें transplant कर देते हैं, मिट्टी हमने आप आपको पहले ही बता दिया है, बिल्कुल नार्मल मिट्टी लेनी है, बस उसका जो drainage system है, वो मजबूत होना चाहिए, काफी अच्छा होना चाहिए, जिससे की पानी उसमें बिल्कुल भी hold ना हो, अगर पानी hold होगा, तो पौधा आपका खराब हो जाएगा, इसमें कर देंगे हम watering, और watering करने के बार इस बात का ख्याल रखना है, कि अभी नए पौधे हमने लगाए हैं, इन्हें हमें कम से कम एक हफते तक indirect sunlight में place करना है, जिससे की पानी एक बार stable हो जाएए, एक बार ये पानी पकड़ लेती हैं, तो फिर आप इसे full sunlight में place कर सकते ह फिरल इसे भाना है, जिससे के जिसस सकते हैं, एक बार जएची में Leukया हमने लेखे हैं, जिससे जाएए रहना हैं, पकल रहएढ हैं, जिससे जाएगों हो जो हैँ हम बार आा जो इसे पानी एमें खाना हो जो हम उ। fen।